के लिए आमरण अनशन किया जा रहा था, लेकिन दो भू विस्थापितों की तबीयत बुरी तरह बिगड़ गई।
तो मेडिकल कॉलेज उन्हें ले जाया गया है, अभी भी इलाजरत है। एनटीपीसी प्रबंधन के खिलाफ ये प्रदर्शन चल रहा है। मुआवजा और नौकरी की मांग निरंतर जारी और इस हंगामे के बीच दो भूविस्थापितों की तबीयत बिगड़ने के चलते भी हलचल मची। पुलिस को मौके पर पहुंचना पड़ा, समझाइश दी गई, लेकिन फिलहाल दोनों ही व्यक्ति अस्पताल में इलाजरत। और छत्तीसगढ़ का अब जिक्र करेंगे, जहां पर आज धान खरीदी का आखिरी दिन रहा। राजनांदगांव के छियानवे धान खरीदी केंद्रों में यहां धान बेचने के लिए एक लाख से ज्यादा किसानों ने रजिस्ट्रेशन कराया था और अंतिम दिन लगभग एक लाख चौबीस हजार किसानों ने अपनी धान की उपज बेची है।
इधर केंद्रीय सहकारी बैंक के सीईओ सुधीर सोनी ने कहा कि अब तक तकरीबन 70 लाख क्विंटल धान की खरीदी की जा चुकी है। समिति प्रबंधक उपेंद्र देशमुख ने बताया कि धान खरीदी के अंतिम दिन भी किसानों को टोकन जारी किया गया था।
अभी तक पचास छियासी हज़ार कुंटल धान खरीदी हो चुका है, उसमें से पचहत्तर हज़ार कुंटल धान परिवहन हो चुका है। नहीं, आगे भी परिवहन होगा, सब डी ओ वी ओ कट रहा है। और आज चार किसानों का टोकन था, उनका धान खरीदी चल रहा है।
एक लाख उनतीस हजार दो सौ नौ किसानों का धान खरीदी हेतु पंजीयन किया गया था, जिसमें से एक लाख तेईस हजार एक सौ ग्यारह किसानों के द्वारा सत्तर लाख कुंटल धान विक्रय किया गया है। छप्पन लाख बत्तीस हजार कुंटल धान का परिवहन हो चुका है। तेरह लाख बहत्तर हजार कुंटल धान अभी भी समितियों से परिवहन हेतु शेष है।
इधर पूर्व मंत्री अमरजीत भगत के ठिकानों पर आयकर विभाग की जांच पांचवें दिन भी जारी रही।
तो रायपुर में इनकम टैक्स के अधिकारी भगत के ठिकानों पर दस्तावेज अभी भी खंगाल रहे हैं। अंबिकापुर में भी भगत के ठिकानों और करीबियों के यहां पर रेड जारी है।
आयकर अधिकारियों की टीम यहां से रवाना हुई है। अमरजीत भगत पर जो ये कार्रवाई की जा रही है, कांग्रेस इसे बदले की कार्रवाई बता रही है।
प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज जो ये कहते हैं कि बीजेपी बदले की भावना से काम करती है, ईडी, सीबीआई, आईटी के जरिए सरकार को बदनाम करने की कोशिश हो रही है।
की भावना से काम कर रही है, क्योंकि उनको पता है ईडी, आईटी, इनकम टैक्स के माध्यम से सरकार को बदनाम करने का प्रयास किए विधानसभा चुनाव से पहले। अब लोकसभा चुनाव सामने है, तो हमारे कांग्रेस के नेता और हमारे कार्यकर्ताओं को सेंट्रल के एजेंसी और राज्य सरकार ये दोनों मिलकर डराने का काम कर रही है। मतलब समझ लीजिए कि छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव को लेकर कितनी डरी हुई है।